ऐसा है कि बारत वर्ष में जितने सनातन वैदिकार हिंदुओं के प्रसिद्ध देवस्थान हैं उनके मंदिरों की समरचना 700, 800, 900, 100 वर्ष पहले हुई जैसे कि केदार ना था दी उस समय के राजाओं ने विचार किया कि हमारे दुर्ग या किला से ही हमारे अस्तित वादर्स की रक्षा नहीं हो सकती इसलिए ठाकुर दुआरे बनाकर सनातन देवी देवताओं के मंदिर बनाकर उसमें भगवान की समर्चा हो तो हम अपने अस्तित वुरादर्स की रक्षा कर सकेंगे इस बावना से बावित होकर उन्होंने शिक्षा रक्षा संस्कृति सेवा धर्व और मोक्ष का समस्थान मठों को मंदिरों को बनाया कालक क्रम से गिने चुने व्यक्तियों की जीविका और मान का क्यंद्र ही बनकर ये समस्थान रह गए यही कारण है कि स्वतंत्र भारत में इन दिव्य समस्थानों के रहने पर भी भारत का जो धार्मिक आध्यात्मिक दंग से उतकर सोना चाहिए नहीं हो पा रहा है रही बाश्री मंदिर की एक विचित्र तत्य है कि कोई लक्ष्वन पंड़ा हुए उन्होंने कुछ लिखा सरकारी अधिकारी होने के कारण से वायत्यों से पूछ कर लिखा गया वो कोई रिगवेद जिसमें श्री जगन्ना जी बलवद जी सुभद्रा जी को लेकर दो रिचाएं प्राप्त हैं दसम मंदलों पर शिष्ट में सकंद पूरान आदी में विश्तार पूरवक सारे प्रकल्प का वर्णन है उनके आदार पर सम्विधान की सम्रचना नहीं की मोखिक पूछ करके जो उनको समझ में आया अध्यात्मिक मारग दर्शन लिये बिना उसको रचा उन्होंने ये भी कहा कि भाविस्य में श्थाई सम्विधान होना चाहिए परन्तु एक विचित्र विदमना है कि केंदी शाषन तंत्र रेलवे का टाइम टेवल प्रसारित न करे और रेल चलावे तो क्या दशा होगी रेल जाएगी कहां यातियों की क्या दशा होगी ठीकिसी प्रकारिय जो पवित्र समस्थान है बिना सम्विधान के चल रहा है दूसरी बात है कि जब से शाषन तंत्र ने इसका अधिक ग्रहन किया है तब से यह सेकुलर तंत्र माना जा रहा है निनानवे प्रच्षत स्री मंदिर की व्यवस्था ऐसे ही अन्य जो हमारे बद्री नाथित्यादी है 19-20 का ही अंतर है सब की व्यवस्था सेकुलर तंत्र के आधार पर है उसमें जो परंपरा प्राप्त पूजा नादी की विधा है जिसको आप रूटीन कह सकते हैं उसका क्रियानवयन होना ही धार्मिक प्रकल्प माना जाता है उसका भी नियामक कौन होता है वहाँ उस प्रांत का शाषन तंत्र घुमा फिरा करके देखें तो हमारे धार्मिक और आध्यात्मिक दुर्ग पर भी सेकुलर साषन तंत्र ने आधिपत्य कर लिया है इसलिए उनके अनकूल जो भी व्यक्ति होते हैं वो समिती में रखे जाते हैं सेवाय चित्यादी भी उनके यंत्र बनकर काम करते हैं तो मूल लक्ष इन मंदिरों का विलुप्त हो गया हिंदू अपने अस्तित रादर्स की रक्षा इन मंदिरों के माध्यम से कर सके यह कहपाना कठिन है हमारा भाव यह है कि संबध जितने तंत्र हैं व्यक्ति हैं सबका यथा योग ये पोशन हो लेकिन संस्थान का कोई शोशक सिद्ध न हो साथी साथ सबके हित में पवित्र डंग से इस संस्थान का संचालन हो तो उरिशा के अस्तित रादर्स की रक्षा हो सकती है और कम से कम भारत के लिए एक आदर्स हो सकता है कि स्री मंदिर का संचालन जिस उत्तम विधा से हो रहा है उस उत्तम विधा से अनि मंदिरों का संचालन भी हो इस संबन में दो महतपूर्ण तथे है जिसे मैं प्रकर करना इस सावपसर पर उची समझता हूं सावधान साथ दीपों वाली प्रिथवी के अंबरी सित्यादी एक्षत राजा थे आजकल छे दीपों वाली प्रिथवी का दर्शन भी सुलब नहीं है उस समय जो सम्मिधान था मनुस्मितियादी का उस सम्मिधान के आधार पर तो सेकुलर धार्म और अध्यात्म निर्पेक्ष एक कर्षत भी विवस्था विश्व में कहीं नहीं थी उदारन के लिए गीता का धार्मा अध्या लीजिए आजकल के व्यक्ति से पूछे तो खेती वारी कृष्षि पशुफालन वानिज ये सेकुलर वेवस्था है या नहीं हमारे यह वैश्रिक का धार्म है वो सेवा का प्रकल्ब हमारे यहां धार्मिक प्रकल्ब था आजकल वो क्या है सेकुलर वेवस्था है इसी प्रकार यूद्धित्याजी सीमा के रक्षा आजकल secular विवस्ता हमारी आख्षत्रियों का धर्म था हमने क्या संकेत किया आपको हमने यह संकेत किया कि गीता आदि का अध्यन करें मनस्मृतियादि का पूरे विश्व में एक प्रस्षत भी कोई सेकुलर वेवस्था नहीं थी अब स्थिती हो गई स्वतंत्र भारत में की मठ मंदिरों का संचालन भी 99 प्रस्षत सेकुलर तंत्र के अंदर हो रहा है एक प्रस्षत जो धार्मिक्ता कही जाती है विचार करके देखें तो उसका नियामक भी भागि विधाता भी शासंतंत्र ही है इसलिए बहुत ही अपनत्र पूर्वक मैंने कहा कि शासंतंत्र समीतितंत्र सेवायत सदभाव पूर्वक संबाद के माध्यम से इस संस्थान का पवित्र उद्देश क्या होना चाहिए शिक्षा रक्षा संस्क्ति सेवा धर्व और मोक्ष का समस्थान उसको समझ कर संचालन का प्रकल्प तयार करें 27 वर्सों से मैं इस पद पर हूँ आपको सुनकर आश्चरी होगा कि 144 वर्सों तक शिजगनात जी बलवद जी सुभद्रा जी जिनको दारू ब्रह्म कहा गया है उनका दर्शन सुलब नहीं था पाताली थे उस समय रथियात्रा आदी की सारी वेवस्था लुपत हो गई थी भगवान शंकर चरी महाभाग ने दो हजार पांसो तीन वर्सपूर्व वैशाक शुक्ल दस्मी के दिन फिर से जगनात आदी को अपनी चिर्मे करकमलों से प्रतिष्ठित किया उस समय जो भी शासक थे अगर वे इतने बलवान होते तो भगवान पाताली क्यों होते शासक तो बिलकुल मूर्तिभन्जिकों के सामने नत्मस्तक हो गए थे तभी तो भगवान इतने समय तक पाताली रहे इसका अर्थ ही है कि भगवान पर शंकर चरी महाभाग ने जिस प्रकार द्वार का दिसकी पुना प्रतिष्ठा की बदरीनात की पुना प्रतिष्ठा की आपको सुनकर यह भी आश्चरी होगा कि इस गोवर्धन माट पुरी पीठ पर प्रथम संकराचारी के पद पर अपने प्रतिष्ठा को उसी दिन भगवान संकराचारी महाभाग ने प्रतिष्ठित किया जिस दिन अपने चिनमय करकमलों से शी जगनाथादी को का एक वर्टाचार विशेशकर पूर्षोतमक्षेत्र के सारे प्रवंधन का दायत भी पनुपादाचार जी को दिया गया कोई अन्यथा मेरी बात को ना ले 27 वर्षों से गुप्तिया प्रकट मैंने श्री मंदिर में कहीं हस्ताक्षेप नहीं किया है के वल द्रष्टा होक मुझे कोई पद नहीं चये लेकिन आश्यर की स्मया है कि स्री मंदिर भी अगर सेكुलर तंत्र के द्वारा शंचालित होगा तो इसका अस्थित्व अब तक रहेगा, आदर्स विहीन अस्थित्व का कोई महत्व नहीं होता, आदर्स विहीन अस्थित्व अधिक समय तक नहीं रहता। आस्तिक्ता के नाम पर जब शोषन का प्रकल्ब चलता है तो आतंगवादी उत्पन होते हैं, कमिश्ट उत्पन होते हैं, नास्तिक उत्पन होते हैं, और देवी प्रकोब भी होता है। यहां तक शास्त्रों में लिखा है और मैंने अपने निर्णे में दिया भी था, कि जब विधिवत देवी देवता की पूजा नहीं होती, मनमाने डंग से पूजा आदी होती है, सेवा के प्रकल्ब चलते हैं, तो देवी देवता की विग्रह में से देवी देवता की तिरोहि तो जब विधिुत को लेकर विधिनिसेत की बात करते हैं, ऐसे चुहो, ऐसे नचुओ, ऐसा प्रयोग करो, ऐसा न प्रयोग करो, उसके पीछे नराग होता है, ना द्वेस होता है, ना कोरी भावुकता होती है, ना अव्य Г dab Sü . बिल्कुल प्रयोगता ला भादमित हो सके द ये बिजिल को लेकर बिनिशेद है इसी प्रकार सी मंदिर को लेकर सोचना चाहिए अब विचार की आवस्यक्ता है उरिशा की जनता विश्व में जो भी स्री जगन्ना जी के प्रतियास्थानमित हैं वो विचार करें कि धार्मिक आत्ध्यात्मिक नियंत्रन और से भीहिन या समस्थान कितने समय तक पोशक हो सकता है और अपने अस्तित को सुरक्षित रख सकता है या विचारनी प्रस्ण है एक महत्तपून बात और है सकंद पुरान में लिखा है वैशाक शुक्ल रुतिया के दिन रथयात्रा के अब सरपर कदाचिस सूर्य तीनों को द्वारисс पहुंचाना चाहिए शाथ रट्न वेदी पर दारू ब्रह्म को प्रतिष्ट करना चाहिए यह तो शास्त्री परमपरा है शास्तरी आदेश है विधा है लेकिन आजकल सुर्यास्त होते ही रचलाना बंद कर देते इसी को शास्त्र के आग्या मानते हैं कितनी ब मुख्यमंत्री के बस की बात हो तो मुख्यमंत्री करें मन्या स्री गजपत जी के बस की बात हो तो मन्या स्री गजपत जी करें और यहां के एड्मिनिस्टेटर जो आते हैं उनके बस की बात हो तो वो करें मुझे जो कहना था लोव भाय कोरी भाबुकता वेक से बिल्कुल अ छूता होकर मैंने सब के हित्की भावना से ये बात कही है हर हर महादिव